हेलो बच्चों, welcome back to my channel Niraj. और मैं आपके क्वेश्चंस लेकर आई हूँ Physics के। ये बेटा आपका हैशटैग चैप्टर वाइज सीरीज़ चलेगी। अभी हम हैशटैग चैप्टर वाइज सीरीज़ हम रखेंगे इसको, ठीक है। तो आप ना इसको ध्यान रखना कि हैशटैग चैप्टर वाइज सीरीज़ है ये। और हम इसमें सारे Physics के जो जितने भी चैप्टर हैं जो आपके इस एग्ज़ाम में आने वाले हैं, तो ये आपके हम कराने वाले हैं। पूरा चैप्टर वाइज चलेगा, चैप्टर वाइज चलेगा। ये फर्स्ट चैप्टर के क्वेश्चन हैं तो हम कर लेते हैं। देखिए इसमें कुछ क्वेश्चंस होंगे आपके मॉडरेट लेवल के होंगे, कुछ आपके बिल्कुल ईजी लेवल के होंगे, कुछ थोड़ा सा आपको हार्ड लगे, लेकिन आपको हार्ड नहीं सोचना है कि हार्ड लगे हैं। आपको बस जैसे जैसे मैं करती जा रही हूँ, जैसे जैसे मैं अप्रोच कर रही हूँ उस क्वेश्चंस को, वैसे ही आपको करना है। कोई भी इसमें हार्ड एंड फास्ट रूल लगाना नहीं है आपको। बस जो वैल्यूज़ दे रखी हैं गिवन वैल्यूज़ देखनी है, और जो आपको निकालना है वो देखना है। Then आपको पुट करना है फार्मूला, फार्मूला बेस्ड ही हैं सारे आपके क्वेश्चंस में, ठीक है। तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है बिल्कुल भी, आप बस पेशेंस रखो और जैसे जैसे मैं करती जा रही हूँ वैसे वैसे आपको फॉलो करना है। चलिए नेक्स्ट फर्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम। तो जो आपका फर्स्ट क्वेश्चन है वो है यूनिट ऑफ चार्ज is, इसमें से यूनिट ऑफ चार्ज आपको निकालना है। तो कैसे आप अप्रोच करोगे इसमें, देखिए आपका फर्स्ट क्वेश्चन है ये, तो आपको यूनिट ऑफ चार्ज पूछा है। तो आपको चार्ज सबसे पहले फार्मूला आपको पता होना चाहिए। तो चार्ज इक्वल टू क्या होता है, आई इंटू टी, ये आपका चार्ज का फार्मूला होता है। आई का जो मात्रक होता है वो क्या होता है, यूनिट क्या होती है आपकी, एम्पियर होती है। एम्पियर में हम आई को लिखते हैं, और जो टी होता है आपका वो सेकंड होता है, ठीक है। तो आपका फार्मूला कित क्या हो जाएगा इसमें, ऑप्शन आपको बताइए मुझे। आप खुद पहले करेंगे क्वेश्चन को और अपने आप को एक मार्क देंगे अगर आपका सही जाता है तो, then मैं करूँगी, अगर आपको सही नहीं जाता या नहीं आ रहा है तो मैं करूँगी, और आपको फिर देखना है कैसे मैम ने किया है। ओके, तो आपको आपका इसमें फर्स्ट ऑप्शन दिख रहा होगा एम्पियर इंटू सेकेंड, ठीक है। तो ये आपका चार्ज हो जाएगा। तो ये बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है और बहुत ही बेसिक आपका कॉन्सेप्ट भी लग रहा है इसमें, ठीक है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन ये आपका क्वेश्चन नंबर है, what is the total charge of a system containing five charges आपको दे रखे हैं इसमें से plus one plus two minus के थ्री और प्लस के फोर माइनस के फाइव इन सम एब्रीवेटरी यूनिट्स क्या होगा। तो इसमें से आपको बताना है, कुछ आपके टोटल चार्जेस आपको बताना है, कुछ आपके चार्जेस दे रखे हैं तो आपको ये बताना है। अब देखो इसमें क्या है, टोटल चार्ज इक्वल टू लिख लेंगे हम, टोटल चार्ज इक्वल टू लिख लेंगे हम, इसमें लिखेंगे कि सम टोटल करना है सभी चार्ज का, तो प्लस का वन हो जाएगा, प्लस का टू हो जाएगा, माइनस के थ्री हो जाएंगे और माइनस प्लस का फोर हो जाएगा और माइनस के फाइव हो जाएंगे, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, इसमें से आपको सबसे पहले अपना जो प्लस के हैं वो जोड़ने हैं। तो प्लस का वन है, प्लस का टू है और प्लस के फोर है, कितना हो गया, सेवन हो गया, सेवन हो गया। और माइनस के थ्री हैं और माइनस के फाइव हैं, तो ये कितने हैं, एट हैं। माइनस के एट और प्लस के सेवन, तो जब हम इनको माइनस करेंगे, माइनस के एट में से प्लस के सेवन घटाएंगे तो क्या बचेगा, माइनस का वन बचेगा या नहीं बनेगा। तो ये भी आपका बेसिक क्वेश्चन है बिल्कुल। तो आपका ऑप्शन हो जाएगा आपका सी, माइनस का वन। ओके, आपने I hope आप लोगों ने कर लिया होगा और आपको समझ में भी आ गया होगा।
और अगर मैं थोड़ा ज़्यादा तेज़ बोलती हूँ तो प्लीज़ मुझे बताना, क्योंकि मैं थोड़ा, मेरा है, मैं बोलती बहुत तेज़ हूँ, रिदम थोड़ा सा मेरा तेज़ रहता है, तो मैं कोशिश करूँगी कि आपको धीरे धीरे समझाऊँ। तो आपको ये समझ में आ गया होगा टोटल चार्ज इक्वल टू, ठीक है। इसमें कुछ नहीं था, ये दो क्वेश्चन आपके बिल्कुल बेसिक हैं। तीसरा क्वेश्चन देखते हैं, चलो तीसरा क्वेश्चन आपका क्या है, a proton and an electron are placed 1.6 centimetre apart in free space, ठीक है। Find the magnitude and nature of electrostatic force between them. अब आपको निकालना है, इसमें से मैग्नीट्यूड निकालना है और आपको फाइंड करना है कौन सा नेचर ऑफ इलेक्ट्रिक, जो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है उसके बीच में मैग्नीट्यूड आपको फाइंड करना है, ठीक है। तो आपको क्या दे रखा है इसमें, सबसे पहले आपको देखना है, आपको एक प्रोटॉन है और एक इलेक्ट्रॉन, दो चीज़ दे रखी हैं और वो प्लेस किए गए हैं, दोनों लोग रखे कहाँ गए हैं, 1.6 सेंटीमीटर की दूरी के पे वो रखे गए हैं आपके प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन, ठीक है। जैसे मान लो ये प्रोटॉन है, ये इलेक्ट्रॉन है, ये इलेक्ट्रॉन है, ये प्रोटॉन है, ठीक है। तो ये कितनी दूरी पर रखे गए हैं, 1.6 सेंटीमीटर की दूरी पर ये रखे गए हैं। इसके बीच का मैग्नीट्यूड पूछा है उन्होंने, इलेक्ट्रिक स्टैटिक फोर्स के बीच का मैग्नीट्यूड आपसे पूछा है। चलिए निकाल देते हैं हम। तो आपको जो फार्मूला होता है वो क्या होता है, F equals to one upon four pi epsilon naught into Q one Q two upon R square. ये आपका फॉर्मूला दे रखा है, ठीक है। कूलाम्स लॉ है, ये आपको पता होगा, ये कूलाम्स लॉ होता है, इसको हम क्या बोलते हैं, कूलाम्स लॉ लॉ, ठीक है, इसको बोल देते हैं। आपसे ऐसे ही पूछ सकता है डायरेक्ट कि कूलाम लॉ का फॉर्मूला बताइए हमें, तो आपको याद होना चाहिए कूलाम लॉ का formula F equals to one upon four pi epsilon naught into Q one Q two Q one Q two upon R square, ये आपका फॉर्मूला होता है। अब आपको बस कुछ नहीं करना है, बस इसमें जो फॉर्मूला है उसमें पुट करनी है वैल्यूज़। कैसे पुट करोगे आप, देखो ये है आप आपका F equals to one upon four pi epsilon naught की वैल्यू जो होती है वो कितनी होती है, nine into ten to the power minus के नाइन, ठीक है, ये वैल्यू होती है one upon four pi epsilon naught की। Into Q one Q two कितना दे रखा है, एक प्रोटॉन है हमारे पास में और एक इलेक्ट्रॉन है, तो प्रोटॉन की वैल्यू प्लस में रखेंगे हम 1.6, एक सेम ही वैल्यू होती है, सेम ही मास होता है one point six into ten to the power minus nineteen, ठीक है। एक ये प्रोटॉन हो गया, दूसरा हमारा इलेक्ट्रॉन है, तो ये भी सेम ही वैल्यू होगी 1.6, लेकिन ये आपकी नेगेटिव में होगी, ठीक है, नेगेटिव में होगी ये, into ten to the power minus के उन्नीस, ठीक है। अपॉन में आपका आर स्क्वायर है, तो 1.6 को हम स्क्वायर में मीटर में चेंज करना है, क्योंकि सेंटीमीटर में दे रखा है, तो 1.6 को यहाँ पे हम कर ले रहे हैं, 1.6 को जब हम सेंटीमीटर में दे रखा है मीटर में चेंज करेंगे तो 1.6 into ten to power minus का 2 मीटर आ जाएगा, ठीक है।
अब आपको क्या करना है, अब आपको इसी में बस पुट कर देना है, वैल्यूज़ को पुट कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे स्पेस नहीं है, मैं दूसरा स्पेस ले ले रही हूँ, यहाँ पे हाफ डिवीज़न कर ले रहे हैं हम इसका। तो इधर हमने एफ इक्वल्स टू लिख लिया है nine into ten to the power nine into plus का one point six into ten to the power minus का नाइनटीन और इंटू में आपका one point six into ten to the power minus के नाइनटीन, वो भी माइनस में है एक। अपॉन में हम लिखेंगे one point six into ten to the power minus का टू और इस पर होल स्क्वायर लगा देंगे क्योंकि आर स्क्वायर है इसलिए, ठीक है। चलो हो गया ये। अब आप देखना स्क्वायर है तो दो बार हम लिखेंगे नहीं लिखेंगे, दो बार हम लिखेंगे वन पॉइंट सिक्स को वन पॉइंट सिक्स को दो बार लिखेंगे तो दो बार ये कट जाएगा, ठीक है। ऊपर नीचे वाला कट गया हमारा, कट गया मैम, ठीक है। तो हमारा क्या आ रहा है, यहाँ पे माइनस का एक निशान लगा है तो हम क्या करेंगे माइनस ऊपर क्या बचा nine into ten to the power minus के उन्नीस और माइनस के उन्नीस ये हैं, तो ये क्या होंगे आपके प्लस हो जाएंगे। तो माइनस के उन्नीस माइनस के उन्नीस कितने हो जाएंगे आपके, चलो हटाओ, माइनस के उन्नीस में से नौ हटा दो तो कितने बचेंगे आपके, माइनस के दस बचेंगे। माइनस के दस में आप प्लस करोगे माइनस के उन्नीस कितने हो जाएंगे, ट्वेंटी नाइन हो जाएंगे, माइनस के ट्वेंटी नाइन हो गई ये, ठीक है। अपॉन में अभी हमारे पास में बचे हैं ten to the power minus का फोर, कैसे, क्योंकि आपको पता है गुणा में घातें जुड़ती हैं, गुणा में घातें जुड़ती हैं, घात क्या है आपकी दो है और गुणा हम कर रहे हैं यहाँ पे तो दो ही चार हो जाएगा। अब जब चार ऊपर पहुँचेंगे हमारे तो ये किसके जाएंगे, प्लस के जाएंगे, प्लस के जाएंगे तो nine into ten to the power जब प्लस के फोर ऊपर जाएंगे तो ट्वेंटी नाइन में से माइनस के ट्वेंटी नाइन में से फोर हम माइनस करेंगे तो कितना बचेगा, ट्वेंटी फाइव बचेगा, वो भी किसका, माइनस का, और ये भी माइनस का आ रहा है। तो आपका ऑप्शन कौन सा हो जाएगा इसमें, मुझे लग रहा है इसमें ऑप्शन आपका फर्स्ट ही करेक्ट है। देखो आप देख पा रहे होगे फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है, आप समझ गए होगे, कुछ नहीं था इसमें, बस आपको वैल्यूज़ पुट करनी थी और फॉर्मूला लगाना था, दैट्स इट, ठीक है। तो आपका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा। आप दोबारा से निकाल के देख सकते हो और मैं कुछ क्वेश्चंस आपको ऐसा ही क्वेश्चन मैं आपको दे रही हूँ, आप निकाल के बताना। देखो प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन आपके पास में है ही, मैं यहाँ पे जो वैल्यू रख रही हूँ वो आर की वैल्यू चेंज कर दे रही हूँ, यहाँ पे वो थ्री पॉइंट टू सेंटीमीटर कर दे रही हूँ, ठीक है। ये आपकी वैल्यू मैंने चेंज कर दी है आर की। आप मुझे आंसर करना कि मैम इसका आंसर ये होगा। सेम क्वेश्चन है, बस मैंने आर की वैल्यू अलग कर दी है, वन पॉइंट सिक्स थी वहाँ पे मैंने थ्री पॉइंट टू सेंटीमीटर कर दिया है, ठीक है। आपको वैल्यूज़ बतानी है कितनी वैल्यू होगी, आप बताना मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका the unit of permittivity of free space. तो इसमें परमिटिविटी जो होती है बेटा वो होती है ये वाली, F equals to one upon four pi epsilon naught. ये जो चीज़ होती है वो परमिटिविटी होती है, ठीक है। इसका आपको बताना है क्या यूनिट बतानी है इसकी। तो पूरा फार्मूला क्या होता है, Q one Q two upon R square. अभी हमने किया जस्ट, ये कूलाम्स लॉ है आपका, तो कूलाम्स लॉ है, इसमें आपको इसकी यूनिट पूछी है, इसकी इसकी यूनिट पूछी है और आपको यूनिट बतानी है इसकी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, इसको ऊपर ले जाएंगे और एफ को नीचे ले आएंगे। तो देखिए एप्सिलॉन not हमें निकालना है, इसकी यूनिट निकालनी है और ये हमारा नीचे आ जाएगा, बाकी ये हमारा फोर पाई है वो कांस्टेंट है और ये एज इट इज़ रहेगा Q one Q two upon R square, ठीक है, ये एज इट इज़ रहेगा आपका। आया समझ में? इधर उधर करना तो जानते होगे, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, यस मैम आता है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, ठीक है। तो आता है आपको, तो आप देखो बताइए फोर्स की यूनिट क्या होती है, न्यूटन होती है, ठीक है। आर की क्या होती है, मीटर होती है, मीटर दो बार है तो स्क्वायर हो जाएगा, क्यू भी दो बार है तो हमारे कूलाम स्क्वायर हो जाएगा। अब देखो ऐसी कोई आपको यूनिट दिख रही है इसमें ऑप्शंस में? मुझे तो दिख रही है, आप लोगों को दिख रही हो तो अच्छी बात है। तो इसका ऑप्शन सेकंड सही हो जाएगा, coulomb square per newton metre square, ठीक है, ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन है आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बेटा, find the number of electron. इसमें आपको क्या फाइंड करना है, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को फाइंड करना है आपको, ठीक है, और रिमूव करना है फ्रॉम द कॉइन, ठीक है। और इसमें आपको जो चार्ज दे रखा है वो ten to the power minus six दे रखा है। जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स का निकालने का फार्मूला होता है वो होता है Q equal to N E, Q equal to N E होता है। नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आपके ये होते हैं और ये आपका इलेक्ट्रॉन का मास होता है। आया आया समझ में? ठीक है, इलेक्ट्रॉन का चार्ज होता है, इलेक्ट्रॉन का चार्ज कितना होता है तो वो है। अब हमें लगाना क्या है, हमें आपको एन ही निकालना है, एन निकालना है, तो एन हम एज इट इज़ वहीं रखेंगे और जो ऊपर की चीज़ें होती हैं वो नीचे आ जाती हैं, ठीक है। तो क्यू अपॉन ई हो जाएगा हमारा। क्यू कितना दे रखा है, ten to the power minus six दे रखा है, ई हमारा one point six into ten to the power minus nineteen charge होता है ये हमारे इलेक्ट्रॉन पे, माइनस का नाइनटीन, ठीक है। अब आपको क्या करना है, ये पॉइंट सिक्स है, इसको ऊपर ले जाना माइनस के नाइनटीन को, पहले घातें हम चेंज कर लेते हैं। तो घातें हम जब चेक करेंगे तो क्या आएगा, देखिए घातें चेक कर लेते हैं हम। तो घातें कैसी होंगी आपकी, नाइन माइनस के नाइनटीन ऊपर पहुंचाने हैं, माइनस के नाइनटीन ऊपर के प्लस हो जाएंगे और प्लस में से माइनस के नाइनटीन, प्लस के नाइनटीन में से माइनस के सिक्स हटाएंगे तो कितना बचेगा, माइनस थर्टीन बचेगा, ten to the power thirteen upon one point six है हमारा। आया समझ में? ये पॉइंट हटा देंगे, ऊपर जीरो आ जाएगा एक, ठीक है, आ गया समझ में, ओके। तो अभी हमें क्या करना है, अभी ऐसे तो ये सॉल्व हो नहीं रहा, तो हमें क्या करना है, हमें ये करना है, जैसे अगर आप कटना चाहते हो तो कट कर दो इनको, तो एट टाइम्स ये चला जाएगा, फाइव टाइम्स ये चला जाएगा, ठीक है, फाइव टाइम्स चला गया। अब देखो यहाँ पे ये ten to the power thirteen है, ये आपका फाइव है और यहाँ पे एट है आपका। पॉइंट रखोगे तो आपके यहाँ पे ज़ीरो आ जाएगा और फाइव एट फाइव जा, एट फाइव कितना होता है, फोर्टी, एट सिक्स जा कितना होता है आपका फोर्टी एट, तो एट सिक्स जा फोर्टी एट हो जाएगा। टू टाइम्स आपके बचे हुए हैं, फिर से आप पॉइंट लगाओगे, जीरो बढ़ाओगे, बीस हो जाएंगे। तो एट टू जा कितना होता है आपका सिक्सटीन होता है, सिक्सटीन होता है, तो एट टू जा आपका सिक्सटीन होता है, ठीक है। उसमें से फोर बचे हैं आपके, फोर बचे हैं, फिर पॉइंट लगाएंगे, जीरो बढ़ जाएगा, फोर्टी हो जाएंगे, और एट फाइव जा आपके कितने हो जाएंगे, चालीस हो जाएगा आपका, फोर्टी हो जाएगा। तो आपका ऑप्शन कितना आ रहा है, क्वेश्चन आ रहा है, ये आ रहा है आपका, तो कितना आ रहा है six point six two five into ten to the power minus into ten to the power thirteen आ रहा है। अब इसको आपको पॉइंट को इधर उधर करना है, तो जब इधर करेंगे इसको हम राइट साइड में पॉइंट को लेके आते हैं तो एक माइनस हो जाती है हमारी घात, ठीक है। तो six point two five into ten to the power twelve आपका ऑप्शन आपको मैच कर रहा होगा, मिल रहा होगा आपका, ठीक है। तो आपका जो ऑप्शन है वो हो जाएगा डी, डी ऑप्शन आपका सही है, six point two five into ten to the power twelve, ये आपका करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। अभी तक बेसिक क्वेश्चन है सारे, आपको बस फार्मूला पुट करना है, देन निकाल लेना है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, एक इलेक्ट्रिक डाइपोल है, वो आपने when held at thirty degree Celsius, thirty degree sorry thirty degree with respect to a uniform ELECTRIC FIELD of ten to the power four newton per coulomb experiences a torque इतना है, कैलकुलेट डाइपोल मोमेंट आपको कैलकुलेट करना है, ठीक है। देखिए इसमें क्या करना है आपको, लुक बेटा, यहाँ पे आपको कौन सा फॉर्मूला लगाना है, यहाँ पे आपको टॉर्क दे रखा है पी ई साइन थीटा, ठीक। आपको डाइपोल पूछा है, तो डाइपोल मोमेंट क्या है आपका, मोमेंटम ऑफ डाइपोल, ये आपका मोमेंटम ऑफ डाइपोल है, ठीक है, मोमेंटम ऑफ डाइपोल आपको यही निकालना है। आपको हर चीज़ की वैल्यू दे रखी है, बस आपको एक बात ध्यान रखनी है कि आपको हर चैप्टर के फॉर्मूलेज याद होने चाहिए, ठीक है। अगर आपको फॉर्मूलेज याद हैं तभी आप क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हो, अदरवाइज़ नहीं कर सकते हो, ठीक है। चलिए फिर हम सॉल्व कर लेते हैं। तो आपके पास में सब कुछ दे रखा है, बस पी निकालना है। यहाँ से पी हम निकाल लेते हैं, पी इक्वल्स टू कितना आ जाएगा हमारा, torque by E sine theta, ठीक है, ये आपका आ जाएगा। कितना याद रखना है आपको, torque by E sine theta, okay. चलो हम पुट कर लेते हैं। तो पी इक्वल्स टू ई की वैल्यू कितनी है आपकी, P equals to torque by torque कितना है आपका, टॉर्क दे रखा है ये, तो nine into ten to the power minus का twenty six upon E sine theta, E कितना है आपका टेन टू द पावर फोर, तो ये आपका ten to the power four into आपका साइन थीटा कितना है, साइन थर्टी है आपका। साइन थर्टी की वैल्यू सभी को पता होगी, अगर नहीं पता है तो मैं आपको बता देती हूँ, आप बताइए मुझे कितनी होती है, वन अपॉन टू होती है, ठीक है, वन अपॉन टू होती है। तो nine into ten to the power, ये फोर ऊपर पहुंचा दे रहे हैं हम, तो फोर ऊपर पहुंचाएंगे, माइनस के पहुंचेंगे तो ये थर्टी हो जाएगा, माइनस का थर्टी हो जाएगा, ठीक है, और टू भी ऊपर पहुंच जाएगा, ठीक है, टू ऊपर पहुंच गया, ये कितना हो जाएगा, एट्टीन हो जाएगा, और टेन टू द पावर माइनस का थर्टी हो जाएगा। अब ये एटीन अच्छा नहीं लग रहा है तो हम क्या करेंगे, वन पॉइंट एट करेंगे हम इसको, ठीक है। तो P equals to one point eight, जब वन पॉइंट एट करेंगे तो यहाँ पे एक हमारी जो घात है वो घट जाएगी, तो दस पे पावर माइनस का ट्वेंटी नाइन हो जाएगा कूलाम मीटर। ये आपका ऑप्शन सही होगा। तो इसमें से ऑप्शन चेक कर लो आप कौन सा सही होगा। तो हमारा क्या आया था वन पॉइंट एट, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा बेटा first one point eight into ten to power minus twenty nine coulomb metre, ये आपका ऑप्शन सही हो जाएगा, ये करेक्ट ऑप्शन है आपका, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। अब ये थोड़ा सा आपके मॉडरेट लेवल के क्वेश्चंस हैं, तो देखिए ध्यान से पढ़ना है आपको, क्या क्या दे रखा है वो देखना है, क्या पूछा है ये देखना है, बस इतना ही सोचना है। If a body gives out ten to the power nine electron every second, how much time is required to get a total charge of one coulomb from it. अब आपको इसमें टाइम बताना है, ठीक है। तो कैसे सॉल्व करेंगे इसको, देखिए सबसे पहले आपको इसमें देखा है नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है, ये नंबर ऑफ़ इलेक्ट्रॉन्स हैं आपकी और आपका ई कूलाम दे रखा है। आपको क्या निकालना है, सबसे पहले चार्ज निकालना पड़ेगा। चार्ज कैसे निकालोगे, वही जो हमने लगाया था Q equal to N E, उससे निकालना है। तो एन हमारा कितना देखा, ten to power nine nine दे रखा है, और आपका ई का वैल्यू क्या आता है, ई के चार्ज होता है one point six ten to power minus nineteen, ये वैल्यूज़ होती हैं, ठीक है। माइनस नाइनटीन में से नाइन माइनस करेंगे तो टेन बचेगा माइनस का, तो one point six into ten to the power minus का टेन, ये क्या है कूलाम में आया है, आपका चार्ज आ गया, हमारे लिए चार्ज निकल आया, ठीक है। अब आपको पता है time required to get a charge of one point six ten power minus nine, वो वन सेकेंड का टाइम आया है। ये कितने आया चार्ज, वन सेकेंड का चार्ज आया है। ये आपको निकालना है time required to get a charge of one coulomb, ठीक है, आपको वन कूलाम के लिए निकालना है। तो कैसे निकालेंगे इसको, इसको निकालेंगे आप, इसको निकालेंगे आप वन कूलाम के लिए। तो कैसे निकालेंगे, देखिए वन कूलाम के लिए निकालोगे तो one coulomb one point six into ten to the power minus का टेन, ये आपका वन कूलाम के लिए निकलेगा। तो कितना आ जाएगा आपका, आ जाएगा six point two five into ten to the power nine, ये आपका वन कूलाम के लिए क्या आ जाएगा, चार्ज आ जाएगा, ठीक है। अब आपको पता है ये कितना, सॉरी टाइम आ जाएगा, ये वन कूलाम के लिए टाइम, हमने यहाँ पे ये वन कूलाम के लिए टाइम निकालना है, ठीक है। तो वन कूलाम के लिए वन कूलाम तो लिख लिया हमने, अपॉन में जो हमारा क्या आया था, चार्ज आया था, वो हमने लगा लिया है। तो चार्ज निकालने के बाद में हमारे ये सेकंड में आ रहा है। अब हमें क्या चाहिए, ईयर्स में चाहिए, क्योंकि हमारे ईयर्स में आपके ऑप्शंस दे रखे हैं, ठीक है। तो ईयर्स में कैसे निकालोगे, हमारा निकल के आया है six point two five into ten to the power nine, okay. और ईयर्स के निकालने के लिए कितने, एक ईयर में कितने दिन होते हैं, थ्री सिक्सटी फाइव डेज़ होते हैं। कितने घंटे होते हैं एक दिन में, चौबीस घंटे होते हैं। कितनी सेकेंड होती हैं, छत्तीस सौ। ऐसे करके आप जब निकालोगे, इसको कैलकुलेट करोगे तो आपका one nine eight point eight year आ जाएगा, ठीक है। ये आपका ऑप्शन आ जाएगा। कौन सा ऑप्शन है आपका, सी ऑप्शन इसमें करेक्ट है, आपका सी ऑप्शन आपका इसमें करेक्ट है, ठीक है। ऐसे आपको कैलकुलेट करना था, ये मॉडरेट लेवल का क्वेश्चन है आपका।
मूव ऑन, नेक्स्ट क्वेश्चन पर मूव करते हैं हम। तो सेकंड बोल रहा है if hundred joule of work किया है has to be done in moving electric charge of four C from a place, ठीक है, पोटेंशियल इतना दे रखा है, तो here potential V, find the value of V, इसमें से आपको निकालना है। ओके ठीक है, चलो सब कुछ दे रखा है आपको। अब आपको लगाना क्या है वो मैं आपको बता रही हूँ। इसका जो ये वाला आपका क्वेश्चन है वो सेकंड चैप्टर से क्वेश्चन है, सॉरी बाय मिस्टेक टाइप हो गए हैं, आज दो क्वेश्चन इसमें सेकंड चैप्टर से हैं। तो आपको इसमें निकालना है V equals to W upon Q, ठीक है, ये आपको लगाना है। सबसे पहले उन्होंने पूछा क्या है, इसमें पोटेंशियल डिफरेंस लगाना है आपको, ठीक है। तो पोटेंशियल डिफरेंस कैसे लगाओगे, V A minus B V, ये आपका पोटेंशियल डिफरेंस हो जाएगा, कर दिया। देखिए तो ये V V minus V A equals to W upon Q, ये वाला फॉर्मूला लगाएंगे इसमें। अब आपको क्या करना है, इसमें वी वी कितना है, वी है, माइनस का दस है और एक और माइनस लगाना पड़ेगा तो ये प्लस का दस बन जाएगा। इक्वल्स टू डब्ल्यू कितना दे रखा है आपका, हंड्रेड जूल दे रखा है और क्यू आपका फोर है। इससे काटेंगे ट्वेंटी टाइम्स चला जाएगा, ये ट्वेंटी टाइम्स जाएगा, हाँ ट्वेंटी फाइव टाइम्स जाएगा बेटा, ठीक है। <clears throat> ठीक है, हंड्रेड का चौथा ही ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, इसमें से <clears throat> we equals to जो आपके टेन है उधर ले आना है, ट्वेंटी फाइव माइनस टेन कितना हो जाएगा, फिफ्टीन बचेगा या नहीं बचेगा आपका, फिफ्टीन आपका ऑप्शन सही आ जाएगा, ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। बहुत ही इजी क्वेश्चन था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये भी आपका सेकंड चैप्टर से रिलेटेड है। तो देखिए ट्वेंटी सेवन स्फेरिकल ड्रॉप हैं ऑफ रेडियस थ्री मिलीमीटर आपका रेडियस है और कैरिंग इतना चार्ज कैरी करते हैं। Combine to form a single drop, एक सिंगल ड्रॉप को आपको बताना है और will find the capacitance and potential of the bigger drop आपको बताना है। कैपेसिटेंस भी बताना है आपको और पोटेंशियल भी बताना है बिगर ड्रॉप का, ठीक है। तो आपको पता है स्फेरिकल का जो आपका वॉल्यूम होता है वो कितना होता है, one upon sorry four three pi R cube, ठीक है। आपकी ट्वेंटी सेवन स्फेरिकल वो है और रेडियस तीन ये है, ठीक है। तो हमें समझ लो कि हमें छोटी आर दे रखी है और बड़ी आर हमें निकालनी है, तो V one equal to V two कर लेंगे हम, ठीक है। ऐसे यहाँ पे करना है, पुट करना है। तो ये आपका यहाँ पे हम रखेंगे, यहाँ पे मान लो बड़ी बड़ी वाली जो बूंद है उसका रखेंगे और यहाँ पे जो बड़ी वाली छोटी वाली आर है उसका रखेंगे, ठीक है। ये दोनों चीज़ देख लेना। देखिए ड्रॉप हैं ट्वेंटी सेवन आपकी छोटी ड्रॉप हैं और आपको बड़ी ड्रॉप का वॉल्यूम बताना है आपको, पोटेंशियल डिफरेंस भी और कैपेसिटेंस भी, ठीक है, याद रखना है आपको। चलिए निकाल देते हैं हम। तो ये आपका वॉल्यूम हो गया। वॉल्यूम कैसा है, सबसे पहले छोटी जो आपकी स्मॉल है वो रख लेंगे। तो स्मॉल के लिए सबसे पहले हम करते हैं, जैसे ये हो गया बड़ी वाली बूंद और ये वाली हो गई छोटी वाली बूंद। इसका छोटी वाली बूंद का देखेंगे तो बड़ी वाली बूंद का रखेंगे three four by three pi R cube equals छोटी वाली बूंद का। छोटी वाली बूंद कितनी है हमारी, ट्वेंटी सेवन बूंद है, twenty seven into four by three pi R cube, ठीक है। Four by four by three pi cut जाएंगे एक दूसरे से और आर क्यूब इक्वल्स टू कितना आ जाएगा हमारा, ट्वेंटी सेवन आर क्यूब, ठीक है। इसको जब बाहर निकालेंगे हम तो R equal to three R आ जाएगा आपका। ये समझ में आया? आर की वैल्यू आपको दे रखी है, वो आपको रख लेनी है, तो हम अभी ये नहीं रख रहे हैं, हम बाद में रखेंगे इसको। चलिए चलो देखो, अब कैपेसिटेंस पूछा ना उन्होंने, तो सबसे पहले कैपेसिटेंस निकाल लेते हैं हम। कैपेसिटेंस, कैपेसिटेंस निकालने का फॉर्मूला जो होता है बिगर ड्रॉप का, वो हमें निकालना है। तो C equal to four pi epsilon naught into R, यही तो है, यही है मैम। अब देखो हमें याद रखना है कि बड़ी आर निकलता क्या हमारा कितना आया, थ्री आर आया है हमारा। बड़ी आर इक्वल टू जो बड़ी आर के बराबर तीन आर छोटी आर है, तीन आर है, ठीक है। अब देखिए one upon four pi epsilon naught का क्या वैल्यू होती थी, nine upon nine into ten to power nine होती थी। अब यहाँ पे डायरेक्ट दे रखा है तो यहाँ पे हो जाएगा one upon nine into ten to the power nine, ठीक है। और आर के बराबर कितना है, थ्री है, थ्री आर है, तो थ्री आर की जगह पे थ्री हमने रख दिया। आर की जगह पे हम क्या लेंगे, three into ten to the power minus का थ्री, ठीक है, ये हो जाएगा। तीन त्रिका नौ, तीन त्रिका नौ, नीचे भी नौ है ऊपर भी नौ है, तो ये क्रॉस हो जाएंगे दोनों, और ये इसमें से ऊपर जाएगा तो ऊपर जाके कितना हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा, माइनस के नाइन और माइनस के माइनस के नाइन और माइनस के थ्री कितने आ जाएंगे, ट्वेल्व हो जाएंगे माइनस के। तो इसका जो ऑप्शन आ जाएगा वो क्या आ जाएगा बेटा, C equals to ten to the power minus का ट्वेल्व एफ, मतलब one P F, one pico farad आ जाएगा। तो आपका वन पिको फेराडे एक में आ रहा है, ठीक है, हमें मिल रहा है एक, एक ही में मिल रहा है बेटा, तो एक ही ऑप्शन आपका ए ऑप्शन सही हो जाएगा। अभी हमें आपका पोटेंशियल डिफरेंस भी निकालना है, तो पोटेंशियल भी हमें निकालना पड़ेगा। पोटेंशियल निकालेंगे, कैसे निकालेंगे, देखो हमें ऑप्शन तो मिल गया एक ही चीज़ से कि वन पी पिको पिको फेराडे आ रहा है, कैपेसिटेंस ही हमें आंसर मिलेगा, लेकिन हमें पोटेंशियल भी निकालना है अभी। तो पोटेंशियल कैसे निकालोगे, पोटेंशियल निकालने के लिए आप क्या करोगे कि V equals to Q upon C लगा दोगे, ठीक है। अब क्यू की वैल्यू कितनी थी हमारी, क्यू की वैल्यू कितनी थी बताइए मुझे। क्यू की वैल्यू जो हमारी आई थी वो आई थी हमारी twenty seven into ten to the power minus के ट्वेल्व, ठीक है, ये क्यू की वैल्यू आई थी। और सी की वैल्यू कितना आई, ten to the power minus के ट्वेल्व। इससे ये कट कर देंगे, आ जाएगा हमारा ट्वेंटी सेवन, ठीक है। ये आपका क्या आ गया, वोल्ट में आएगा ये, क्योंकि आपने पोटेंशियल निकाला है। अभी आपको कैसे निकालोगे, अब ये पता है आपको क्यू कैसे निकालोगे, क्यू ऐसे निकालोगे कि आपकी सत्ताईस ड्रॉप हैं, वो बिगर ड्रॉप क्यू के बराबर सत्ताईस into charge on a small drop के बराबर है। तो देखो सत्ताईस आपकी ड्रॉप है जो आपकी बिगर ड्रॉप है और चार्ज आपका ten to power minus twelve दे रखा है, तो वही रख देंगे और उसी से ये ट्वेंटी सेवन वोल्ट आ जाएगा। आ गया ना आपका आंसर, ये ऑप्शन आपका सही हो गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फोर्थ आप बोल रहे हैं calculate the ELECTRIC FIELD strength required to just support a water drop of mass ten to power minus seven K G and having a charge इतना है। ठीक है, आपको ELECTRIC FIELD निकालना है इसमें। देखिए बेटा, आपने पढ़ा होगा एक formula F is equal to Q E, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है आपने? यस मैम पढ़ा है हमने। तो ए एफ की जगह पे हम एम जी भी तो लिख सकते हैं ना, यस लिख सकते हैं, और क्यू ई हमारा ऐसा ही रहेगा। ठीक है, अब इसी में आपको वैल्यूज पुट करनी है। देखिए यही फार्मूला है आपका, ठीक है। तो देखो तो फार्मूला पुट करेंगे हम M G equals to Q E, ठीक है। जो जो वैल्यू है वो हमें निकालनी है, ELECTRIC FIELD हमें निकालना है, ELECTRIC FIELD E equals to हम निकाल लेंगे एम जी अपॉन क्यू। ठीक है, एम कितना है हमारा, एम दे रखा है हमें, मास दे रखा है हमारा ten to the power minus seven, और जी कितना है हमारा, जी होता है हमारा टेन, टेन रख लें या nine point eight, nine point eight रख लेते हैं, और आपका one point six ten to power minus nineteen आपका क्या है, क्यू है। ठीक है, ये इतना ही है ना, इतना ही है। देखो ये लगभग आप समझ लो हंड्रेड है, ये नाइन पॉइंट एट हंड्रेड है, लगभग हंड्रेड ही होगा, है ना, हंड्रेड ही होगा लगभग। तो देखिए उन्नीस को आपको माइनस के उन्नीस में से प्लस के उन्नीस चले जाएंगे ऊपर, और प्लस के उन्नीस में से सात घटाने हैं आपको, तो कितना बचेगा, तो अप्रॉक्स आपका आंसर कितना आएगा, ये आपकी पावर हो जाएगी माइनस के बारह, और आप जब वन पॉइंट जब आप सोलह का सोलह सोलह का जब सौ में आप भाग दोगे तो आपका हो जाएगा six point one two five, तो आपका फर्स्ट ऑप्शन सही हो जाएगा बेटा। ठीक है, I hope बड़ी आपको वीडियो लग रही है थोड़ी सी, तो बड़ी इसलिए लग रही है क्योंकि मैं आपको हर चीज़ समझा रही हूँ, इसलिए बड़ी लग रही है आपको ये, ठीक है वीडियो, लेकिन आपके लिए अच्छी है ये वीडियो। पांचवा देखिए, पांचवा क्वेश्चन है, ये भी आपको ऐसे ही कैलकुलेट करना है। इसमें भी आपको ऑयल ड्रॉप्स हैं और टेन इलेक्ट्रॉन आपका वो दे रखा है, और आपका इतना मास है और टेन ग्राम है, ठीक है, और इतनी आपकी दूरी है, ये आपको निकालना है। तो ये भी आपका ऐसे ही निकालना है जैसे ये वाला है, बस मैं आपको थोड़ी सी हेल्प कर दे रही हूँ, बस आपको फॉर्मूले में पुट करना है। देखिए जैसे कि मैंने आपने पिछले वाले क्वेश्चन में, प्रीवियस क्वेश्चन में बताया मैंने कि एफ इक्वल क्यू ई होता है और एफ की जगह पे हमने एम जी रख लिया था, ठीक है। एक और बात बता दूँ, ई के ई एक हमारे पास में ई का फार्मूला भी होता है जिसे हम वी अपॉन डी बोलते हैं, ठीक है। इसको हम शॉर्ट में याद करने के लिए हम वेद बोलते हैं, वेद, जैसे आप पढ़ोगे ना इसको वेद हो गया, ये वेद ऐसे तो लिखेंगे, वेद वी ई डी, ठीक है, तो वही है ये। तो वेद बराबर वी बराबर ई डी होता है, तो वेद बराबर ये होता है, तो ई बराबर वी डी है, तो यहाँ पे बस ई बराबर आपको वी डी लगाना है, Q dot V D equals to M G, ये फार्मूला लगाना है और आपको पूछा क्या है वो निकाल देना है आपको, ठीक है। तो कैलकुलेट वोल्टेज, वोल्टेज आपसे पूछिए, वोल्टेज आपको निकालनी है। तो वोल्टेज बराबर कितना हो जाएगा बेटा, यहाँ पे मैं आपको लिए फार्मूला बना दे रही हूँ। तो वोल्टेज बराबर आपका हो जाएगा M G D upon Q, ये फार्मूला हो गया आपका। आपको इसी में फार्मूले में पुट करना है और आपको क्वेश्चन निकाल देना है, वैल्यू आपकी आ जाएगी। आपका ऑप्शन मैं बता दे रही हूँ, इसमें ऑप्शन आपका आ जाएगा, आपको बताना है मुझे ऑप्शन। चलो मैं ऑप्शन नहीं बताती आपको, ऑप्शन बता दूँगी तो फिर आप लोग निकालोगे नहीं। इसको कैलकुलेट करना, कैलकुलेट करना, कैलकुलेट करने के बाद में आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, मैम इसका आंसर ये होगा, फार्मूला ये वाला लगाना है इसमें, ठीक है। कहाँ से आया मैंने अभी भी आपको बता दिया है। सिक्स क्वेश्चन देखिए, सिक्स क्वेश्चन है आपका, टू चार्जेस दे रखे हैं आपका, प्लस फाइव माइनस फाइव और इतना है, तो डाइपोल मोमेंट आपको बताना है इसमें से। क्या है आपको कौन सा फॉर्मूला लगाना है, P equal to Q two L, ठीक है। यहाँ पे टू एल की वैल्यू है वो है आपका वन मिलीमीटर अपार्ट, तो क्यू की वैल्यू आपको रखनी है five into ten to power minus six, minus six क्या होंगे क्योंकि माइक्रो कूलाम है इसलिए। और जो आपका टू क्यू एल की वैल्यू है वो है one into ten to power minus का थ्री, आपका ऑप्शन आ जाएगा five into ten to power minus का नाइन, मैच कर लेना आप, ठीक है। डी ऑप्शन आपका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका जो क्वांटाइजेशन होता है ELECTRIC CHARGE वो क्या होता है, तो क्वांटाइजेशन आपके होते हैं, आपका बोथ ऑप्शन सही हो जाएगा इसमें। क्वांटाइजेशन कौन सा होगा, क्वांटाइजेशन हो जाएगा आपका A option, Q equal to N E, ये क्वांटाइजेशन का फॉर्मूला होता है, ठीक है ना, याद रखना बोथ नहीं होगा। कूलाम्स लॉ क्या होता है, कूलाम्स लॉ आपको पता होगा, तो कूलाम्स लॉ आपके क्या होता है, F equal to one upon four pi epsilon naught into Q Q two upon R square, ठीक है, और नाइन इंटू टेन पावर माइनस का नाइन ही होगा, और Q one Q two upon R square ये हो जाएगा। तो इसमें बोथ मुझे सही लग रहे हैं, आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नाइन आपका टू पॉइंट चार्जेस हैं आपके पास में, इतने सेंटीमीटर अपार्ट पे रखे हुए हैं। What is the magnitude of field बताना है आपको, produce by either charge at the side of other, use standard value आपको ये यूज़ करनी है, ठीक है। आपको क्या बताना है, आपको व्हाट इज़ द मैग्नीट्यूड बताना है ELECTRIC FIELD का। तो देखिए कैसे होगा ये वाला क्वेश्चन बेटा, ये भी आपको सॉल्व करना है, इसका क्वेश्चन भी आपको मुझे बताना है कि, कि मैम इसका ये आंसर आएगा। सबसे पहले आपको दो चीज़ें इसमें बतानी है, एक ELECTRIC FIELD बनाना है क्यू टू पर साइड क्यू वन की वजह से, और दूसरा भी क्यू वन की वजह से क्यू टू पर जो ELECTRIC FIELD होगा वो बताना है। तो इसका जो ऑप्शन हो जाएगा बेटा वो हो जाएगा आपका ए ऑप्शन आपका सही हो जाएगा इसमें, ठीक है। कैसे निकालना है, देखो ELECTRIC FIELD का आपको फॉर्मूला सभी को पता होगा, one upon four pi epsilon naught into Q one upon R square, ठीक है। एक ये वाला फॉर्मूला लगेगा क्यू वन के लिए और ये क्यू टू के लिए लगेगा, one upon four pi epsilon naught into Q two upon R square. दोनों की वैल्यूज़ आपको रख देनी है, क्यू टू की भी क्यू वन की भी, क्योंकि क्यू वन ये है आपका, क्यू टू आपका ये है, और आपका आर तो सेम ही रहेगा दोनों में, ठीक है। तो आपको दोनों की वैल्यू रखनी है और आपको आंसर निकल आएगा, फर्स्ट ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, टेंथ बोल रहे हैं, a device which convert electric electrical energy with mechanical energy. कौन सा डिवाइस है जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी को मैकेनिकल एनर्जी में चेंज करता है, तो वो क्या होता है बताइए मुझे, वो इलेक्ट्रिकल मोटर होता है, ठीक है।
Next question, rectified convert, rectified क्या कन्वर्ट करता है, तो वो ए सी इंटू डी सी में करता है और डी सी टू ए सी करता है, तो मतलब बोथ आपका ऑप्शन सही है इसमें, सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए ट्वेल्व, बोल रहे हैं आपसे the magnitude of K in newton metre square per coulomb square is, तो इसके आपको वैल्यू बतानी है, तो ये आपको ट्वेल्व का आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा, nine into ten to nine, ये आपने देखा होगा ना newton metre square per coulomb square, वही वाला है। F equals to, F equal to क्या होता है, one upon four pi epsilon naught K और Q one Q two upon R square, ये होता है आपका, ठीक है। तो ये पढ़ा होगा आपने Q one Q two upon R square, ठीक है। के की वैल्यू क्या होती है यहाँ पे, nine into ten power nine होती है, ठीक है। तो आपका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। Next question thirteen, good conductor जो होता है मे बी लूजली बाउंडेड, तो ये आपका ऑप्शन हो जाएगा सी, इलेक्ट्रॉन्स की वजह से। जो गुड कंडक्टर होता है वे may be loosely bound electron की वजह से होता है। फोर्टीन देखिए, फोर्टीन भी आपको ऐसे निकालना है, डाइपोल मोमेंट पूछा है आपको और वैसे ही निकालना है। टॉर्क आपका दे रखा है, डिग्री सेल्सियस दे रखा है और जितना दे रखा है। ये सेम क्वेश्चन शायद रिपीट हो गया है मेरे से, लेकिन जो मैंने पहले किया था डाइपोल मोमेंट निकाला था, जैसे torque is equal to P E sine theta, ये वाला फार्मूला लगाना है इसमें, ठीक है। तो P is equal to torque one E sine theta, ये वाला फार्मूला लगाना है। सेम क्वेश्चन है, ये रिपीट हो गया दोबारा। अब इसमें देखो रेसिप्रोकल जो रेजिस्टेंस होता है कंडक्टर की वो आपको बताना है, तो आपका कंडक्टर होता है मो, सी आपका ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो sixteen, what constitute current in a metal wire, इनमें से कौन सी चीज़ है जो करंट को मेटल वायर में कनेक्ट कराती है, तो वो कौन सी चीज़ है बताना मुझे सिक्सटीन में, आपके इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है, जो करंट को कनेक्ट कराते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए seventeen, the resistance of human body is about, तो रेजिस्टेंस जो होता है आपका ह्यूमन बॉडी में वो होता है आपका ट्वेल्व के ओम। नेक्स्ट क्वेश्चन एटीन आपसे बोल रहे हैं the device use to measuring potential difference is known as, तो इसका जो वोल्ट मीटर हो जाएगा इसका ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका नाइनटीन, ये भी आपका कैलकुलेटर पोर्शन वाला क्वेश्चन है। तो इसमें क्या है, मैग्नीट्यूड निकालना है आपको ELECTRIC FIELD का, और आपको मास दे रखा है इतना फ्रीली इन एयर, तो आपको वही वाला फॉर्मूला लगाना है, Q E is equal to M G, ठीक है। सब कुछ एम है, जी है, सबकी वैल्यू है, वो निकल आएगी। शायद ये क्वेश्चन भी मेरे से रिपीट हो गया है, देख लेना आप, ये वाला फॉर्मूला लगेगा इसमें, ठीक है। आपको ये सारे होमवर्क करना है जो भी होमवर्क मैं दे रही हूँ। एन इलेक्ट्रिक डाइपोल है, इसमें ये वाला फॉर्मूला दे रखा है और ये वाला डायमीटर सेंटीमीटर में दे रखा है, मोमेंटम डाइपोल मोमेंटम दे रखा है। ये सेम क्वेश्चन रिपीट हो गए हैं, तो वही सेम क्वेश्चन है जो मैंने अभी क्वेश्चन में लगाया था, ये वाला formula P is equal to two Q L, तो यहाँ पे क्यू की जगह पे वैल्यू रखनी है और टू की टू एल की जगह पे जो वैल्यू है P is equal to two Q L आपको फॉर्मूला लगाना है। यहाँ पे, यहाँ पे आप करना टू एल और क्यू अलग कर लेना, तो टू एल की जगह पे आपको फाइव मिलीमीटर की वैल्यू रखनी है और क्यू की जगह पे इसमें से प्लस फोर आप माइक्रो कूलाम आप रख लेंगे, आपका आंसर आ जाएगा। आंसर जैसे ही आएगा आपका, तो इसका जो आंसर हो जाएगा बेटा वो आप आंसर मैं आपको कमेंट कर दूँगी थर्टीन, नाइनटीन और ट्वेंटी का, ठीक है। ओके बाय, टेक केयर बेटा।
आपको कैसी लगा ये क्वेश्चन प्रैक्टिस मुझे ज़रूर बताना, फीडबैक ज़रूर देना, क्योंकि फीडबैक आप देते हो, आप कुछ भी कमेंट करो, बस कमेंट आपको करना है, अच्छा लगा या नहीं लगा, और इसका इस सीरीज़ को हम कंटिन्यू रखें या ना रखें, तो आप मुझे प्लीज़ बताना, ठीक।